बीजेपी नेता सुनाली फोगाट का गोवा में बीती रात दिल का दौरा पढ़ने से निधन हो गया 42 साल की सुनाली फोगाट हर्याना के फतेहाबाद के बुथन गाउं की रहने वाली है वो भाजपा के महिला मोर्चा की राश्रिय उपत्यक्षपी थी डिपोर्ट के मुताबिक वो अपने कुछ करमचारियों के साथ गोवा गई थी फोगाट ने कुलदीब बिश्नोई के खिलाफ आदमपुर विधान सभा शेत्र से पिछला विधान सभा चुनाब लड़ा था लेकिन वो जीत दर्ज नहीं कर पाई थी वहीं नेता होने के अलावा ये टिक टॉक स्टार भी रह चुकी है इतना ही नहीं ये बिग बॉस 14 में भी नज़र आ चुकी है सुनाली ने अपने करियर की शुरुआत साल 2006 में एंकरिंग से की थी वो हिसार दूर दर्शन के लिए एंकरिंग करती थी दो साल बाद 2008 में उन्होंने भाजपा की सदस्यता ले ली 2019 में भाजपा की टिकेट पर आदमपुर से विधान सभा का चुनाब लड़ा सुनाली पंजाबी और हर्यानवी फिल्में म्यूजिक वीडियो भी कर चुकी है उन्होंने साल 2019 में फिल्म चोरियां चोरों से कम नहीं होती में भी काम किया था ये उनकी पहली फिल्म थी सुनाली फोगाट की मौत पर हर्याना के मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने भी शोग जताया उन्होंने ट्वीट किया कि भाजबान नेत्री सोनाली फोगाट के आकस्मिक निधन का बहुत दुखत समाचार प्राप्त हुआ इश्वर दिवंगत आत्मा को अपने श्री चर्णों में स्थान दे एवं शुकाकुल परिजनों को यसीम दुख सहिन करने की शमता प्रदान करें ओम शान्ती